हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है कि आप लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे। आज है 8 जनवरी और 8 जनवरी 2024 के haryana current affair इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं। आइए सेशन की करते हैं शुरुआत। आ, आप सभी को बहुत बहुत नमस्कार, राधे राधे। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों के लिए कल एक सवाल दिया था मैंने, उस सवाल का ठीक जवाब क्या होगा कि वर्तमान में हरियाणा का लिंगानुपात कितना है। तो वर्तमान में हरियाणा राज्य का लिंगानुपात 917 है। इससे रिलेटेड थोड़ा डिटेल सवाल जो हरियाणा सिविल सर्विस से रिलेटेड बन सकता है सवाल, वो मैं आज के इस सेशन में थोड़ा कवर करूँगा, जिसमें आप लोगों को हरियाणा के जिलों के बारे में या हरियाणा के दिशाओं के अकॉर्डिंग, दक्षिणी, मध्य जिले, उत्तरी जिले, उनमें कैसा कैसा प्रभाव है लिंगानुपात का, और थोड़ी थोड़ी साथ में रिलेटेड वजह भी हम बात करेंगे। अच्छा, अपनी star I Q application Google Play Store पे अब लाइव हो चुकी है और with in one week I O S store के ऊपर भी लाइव हो जाएगी। आप अब ईजिली एक्सेस कर सकते हैं। और हाँ, जिस भी बच्चे ने अभी तक कोई भी कोर्स परचेज कर रखा है या कोई भी एप्लीकेशन उसके फ़ोन में रनिंग है मेरी Star IQ application, तो एक काम करें, उसको अनइंस्टॉल करें और एक नई एप्लीकेशन गूगल प्ले स्टोर से Star IQ search कर लेना, सिंपली आपको मिल जाएगी एप्लीकेशन। डाउनलोड कर लेना और डाउनलोड करके अपना जो भी आपका नंबर था उस नंबर को फिल करिएगा और पासवर्ड लगा देना 1 2 3 4 5 6, ठीक है ना, 1 से 6 तक ये सिंपल पासवर्ड है आपका कॉमन, ठीक है। तो इसको फिल करिएगा और अपना आप एक्सेस कर सकते हैं। कोई प्रॉब्लम आए तो मुझसे फिर डायरेक्ट कनेक्ट हो सकते हैं आप लोग, ठीक है। आधारशिला बैच भी उसमें सबसे टॉप पे दिख जाएगा आप लोगों को, अगर आप बाय करना चाहते हैं तो उसे। आगे बढ़ें और आप लोगों के लिए विकसित भारत संकल्प यात्रा, यानी कि हरियाणा के अंदर फिलहाल यात्रा चल रही है। अब तक का इसका स्टेटस क्या है, टोटल 4802 गांवों तक ये ग्राम पंचायत या वार्ड तक पहुंच चुकी है। 35.17 लाख से ज़्यादा लोगों ने जो है ना इस कार्यक्रम में हिस्सा लिया है। इस यात्रा के दौरान लोगों को स्वास्थ्य की जांच, सरकारी योजना और सेवाओं का मौके पर मिल रहा लाभ, इसके बारे में जानकारी दी जा रही है। कुछ इस प्रकार की वैन वगैरह जो है ना वो ट्रैवल कर रही है फिलहाल के लिए। हरियाणा के पानीपत में कब 263वां शौर्य शहीद दिवस या शौर्य दिवस सेलिब्रेट किया जाएगा? अच्छा, आप लोगों को बहुत अच्छे से पता है कि हरियाणा राज्य के अंदर शौर्य दिवस, अगर मैं शौर्य दिवस की बात करता हूं तो हरियाणा के अंदर ये सेलिब्रेट किया जाता है 14 जनवरी को। क्यों किया जाता है? क्योंकि पानीपत के अंदर जो युद्ध हुआ था, तीसरा युद्ध हुआ था ना, वो जनवरी महीने में ही हुआ था और 14 जनवरी 2024 को 263वां शौर्य दिवस मनाया जाएगा। शौर्य स्मारक स्मृति ट्रस्ट पानीपत की ओर से इसका आयोजन होने वाला है और यहाँ पे महाराष्ट्र के राज्यपाल रमेश बेस जो है ना ये आएंगे मुख्य अतिथि के रूप में। इसके अलावा केंद्रीय नागरिक उड्डयन और इस्पात मंत्री भी यहाँ पे आने वाले हैं। हरियाणा के मुख्यमंत्री जी भी यहाँ पे शामिल रहेंगे। राष्ट्रीय अध्यक्ष प्रदीप पाटिल भी यहाँ पे आने वाले हैं, इस ट्रस्ट के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। तो ये काफ़ी बड़े लेवल का एक आयोजन है, राज्य स्तरीय भी है और राष्ट्रीय स्तर भी, स्तर के आयोजन को भी आप लोग कह सकते हो। अच्छा, पानीपत अपने तीन युद्धों के लिए फेमस तो है ही है, ये तो बात आप लोग झुठला ही नहीं सकते कि पानीपत के तीन युद्ध और तीन युद्ध आप लोगों को अच्छे से याद होगा कि पेपर में इनके सवाल कई बार आ चुके हैं कि पानीपत का पहला युद्ध कब हुआ, दूसरा युद्ध, तीसरा युद्ध, ये सब आपको याद होंगे। क्या ये आपको याद है? दिमाग पे जोर डालिएगा कि कब कब हुए। पानीपत का पहला युद्ध जो हुआ है ना आप लोगों का, वो कब है? वो 1526 के अंदर हुआ है। अच्छा, 1526 का जो युद्ध हुआ है इसमें जीता कौन है? तो उसके अंदर जीता है बाबर, और इब्राहिम लोदी जो है ना वो हार गया है। तो पानीपत का पहला युद्ध अगर आप एग्जैक्ट तारीखों के हिसाब से भी, जैसे ये 14 जनवरी की तारीख है आप याद कर रहे हो, ऐसे ऐसे पानीपत के पहले युद्ध की तारीख याद करें आप लोग तो मैं आपको बता सकता हूँ 21 अप्रैल उसकी तारीख है, इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ, इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस है। इसके अंदर इब्राहिम लोदी और बाबर था, और बाबर जो है ना एक्चुअली जीत गया है इसके अंदर, और लोदी हार गया है। हारने के साथ साथ उसका मकबरा भी यहीं पे ही है, मारा भी गया था वो। अच्छा, पहला तो हो गया। दूसरा युद्ध अगर बात करें हम लोग एग्जैक्ट तारीख की तो 5 नवंबर है, 5 नवंबर 1556, 5 नवंबर 1556। ये किस किस के बीच में हुआ था? ये हुआ था अकबर। हालांकि अकबर तो इसमें थे नहीं, बैरम खान थे, पर अकबर आ, मेन माना जाता है क्योंकि राजा तो यही थे, और के साथ में हेमू, हेमू तो इसको कहा करते थे, वाक्य थे, उसका नाम हेमचंद्र विक्रमादित्य था, हरियाणा के रेवाड़ी का रहने वाला था। ये एकमात्र हिंदू शासक था जो छः महीने के लिए यहाँ पे राजा भी बना था, तो आप ये इंपॉर्टेंट मान सकते हैं। के अलावा आप लोगों के लिए ये पॉइंट भी जो है ना वो याद करने वाला है क्या, कि तीसरा युद्ध जो है ना इसमें जीत गया था अकबर, ध्यान रखना। तीसरा युद्ध कब हुआ था? तो तीसरा युद्ध जो है ना आपका वो हुआ था 14 जनवरी को ही हुआ था, ठीक है, <clears throat> फोर्टीन्थ ऑफ जनवरी को हुआ था, सेवनटीन सिक्सटी वन को, 14 जनवरी 1761 को हुआ था। अच्छा, ये कहाँ पे हुआ था? ये पानीपत के अंदर जो काला अंब नाम की जगह है ना, यहाँ पे हुआ था। पानीपत के अंदर काला अंब नाम की जगह है, इस जगह पे हुआ। और ये जो युद्ध हुआ था काला अंब नाम की जगह पे, ये तो चलो ठीक है हमारे पास में, लेकिन इसमें जीता कौन था? तो इस युद्ध के अंदर जो है ना वो जीता था, कौन जीता था? इसके अंदर जीतने वाले थे अहमद शाह अब्दाली, ठीक है ना, अहमद शाह अब्दाली, ठीक है ना, अहमद शाह अब्दाली जो है ना वो इसके अंदर जीते थे, ध्यान रखिएगा आप लोग। और इस युद्ध के अंदर हार कौन गए थे? तो इस युद्ध के अंदर मराठा जो है ना वो हार गए थे, मराठा हारे थे, अहमद शाह अब्दाली जो है ना इसके अंदर जीत गए थे। तो ये पॉइंट भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ठीक है। तो तीनों युद्ध आप लोग याद कर लेंगे। और एक बात और याद कर लेना आप लोग, और यहाँ पे जो है ना पानीपत के तीसरे युद्ध के बाद में मराठा के सरदार थे मंगला रघुनाथ, उन्होंने यहाँ एक मंदिर बनवाया था, मंगला रघुनाथ, मंगला रघुनाथ, मंगला रघुनाथ ने एक मंदिर बनाया था यहाँ पे। उस मंदिर का नाम याद है आपको? देवी तालाब का मंदिर है। ये क्वेश्चन एग्जाम में एचएसएससी में कई बार आ चुका है। देवी तालाब, देवी तालाब का मंदिर है। और देवी तालाब का एक्चुअली शिव मंदिर है, ठीक है ना, ये देवी तालाब का शिव मंदिर है जो कि बनाया था मंगला रघुनाथ, ये मराठा सरदार थे ये। और इसके अलावा जो है ना पानीपत में वैसे तो बहुत सारे मंदिर और भी है, लेकिन मराठों से रिलेटेड है तो आप लोगों को ये तो याद करना ही है।
एक और याद रखना कि पानीपत से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में किसने हिस्सा लिया था, तो इनका नाम था इमाम अली, ठीक है ना, इमाम अली ने हिस्सा लिया था। इमाम अली कलंदर इनका पूरा नाम था। और पानीपत के अंदर कोई सीट आरक्षित है क्या? हाँ, पानीपत की आरक्षित सीट का नाम है इसराना। इसराना पानीपत की एक आरक्षित सीट है, तो इसको भी ज़रूर याद कर लेना आप लोग। अच्छा, पानीपत से मुझे एक चीज़ और याद आ रही है, क्या पानीपत के अंदर अल्ताफ़ हुसैन हाली, ये क्वेश्चन एच एस एस सी पूछ चुकी है, याद है आपको? अल्ताफ़ हुसैन, अल्ताफ़ हुसैन अली, ठीक है ना, तो इनका नाम इम्पॉर्टेंट है। ये उर्दू कवि रह चुके हैं और इनका जन्म जो है ना वो अठारह सौ सैंतीस के अंदर हुआ था। ये पानीपत से ही संबंधित है। इनकी बहुत फेमस रचनाएं वगैरह भी है, जैसे कि यादगार गालिब करके एक सफ़रनामा है, ऐसे इनकी कुछ फेमस रचनाएं हैं, तो आप लोग वो याद कर सकते हैं। चलिए सर जी, ये पानीपत की इतनी सारी चीज़ें आप लोगों को याद रहनी चाहिए, इंपॉर्टेंट है। पानीपत को वैसे पुराने ज़माने में कहते क्या थे, तो पानीपत को पुराने ज़माने में पाणिनि ऋषि का शहर कहा करते थे, मतलब पाणिनि ऋषि के नाम पे ही कहते हैं, इसका शहर का नाम पड़ा हुआ है। बाकी इसको पांडवप्रस्थ भी कहते हैं, या आज के ज़माने में इसको सिटी ऑफ व्यूवर्स यानी कि बुनकरों का शहर भी आप कहते हैं। कई कई जगह पे इसको जो है ना वो वानप्रस्थ के नाम से भी जाना करते हैं, पुराने ज़माने में वानप्रस्थ भी कहा गया है इसको। थोड़ा और आगे जाते हैं, अगला सवाल हमारा कौन सा है कि हरियाणा के किस जिले के बंदवारी में 15 लाख मैट्रिक टन पुराने कचरे को संसाधित करने के लिए 126 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है किस जिले के अंदर? तो इस जिले का नाम है गुरुग्राम के अंदर, और ये कंप्लीट होगा जून 2024 तक कंप्लीट करने के लिए इसकी योजना तैयार की गई है। हरियाणा के अंदर प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अधिकारियों को भी मुख्य सचिव हरियाणा के जो संजीव कौशल जी हैं उन्होंने निर्देश दिए हैं कि अपशिष्ट प्रबंधन यानी कि ये जो कचरा प्रबंधन है या सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट प्लांट जो होते हैं ना आपके, उनसे संबंधित एक अभी आदेश दिए हैं कि जैसे शहर के बाहर ये कचरे के ढेर लगे होते हैं, इनको कैसे न कैसे तरीके से जो है ना वो समाधान इनका किया जाए। मेन तरीके से गुरुग्राम और फरीदाबाद के अंदर लैंडफिल में जो कि अवशिष्ट पदार्थ जितने भी पड़े हैं इसका निपटान कार्यों के लिए जिम्मेदार लोगों के खिलाफ दंड व जुर्माना लगाया जाए। भी फॉर एग्जांपल के लिए किसी लोगों के द्वारा कचरा फैलाया जा रहा है तो लोग वैसे तो मानेंगे नहीं कहने से, तो एक बार फाइन लग जाएगा तो दोबारा मान जाएंगे अपने आप ही। इसके लिए अभी आ, ये जानकारी दी है। एक तो जो आपकी ये जगह है बंदवारी जगह है मेन तो, और एक फरीदाबाद के अंदर मुंजेरी में विकास कार्य पूरा करने के लिए कहा है और फरवरी 2024 तक इसको कंप्लीट करने के निर्देश भी जारी किए हैं। अगला सवाल है कि हरियाणा के किन जिलों में जन्म लेने वाली लड़कियों की संख्या हरियाणा में किन जिलों में जन्म लेने वाली लड़कियों की संख्या में भी गिरावट देखी गई है? ये सवाल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पर्सपेक्टिव इंपॉर्टेंट सवाल है ये वाला। तो इस सवाल का ठीक आंसर है उत्तर और मध्य जिलों के अंदर, यानी कि नॉर्दर्न और सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट है ना, वहाँ पे जन्म लेने वाली लड़कियों के अंदर उनकी संख्या में गिरावट देखी गई है। ये जिले है कौन कौन से सर? ये जिले सिरसा है, फतेहाबाद है, सोनीपत है, यमुनानगर है, हिसार है, भिवानी है, रोहतक, जींद और चरखी दादरी। यहाँ पे जन्म लेने वाली लड़कियों की संख्या में गिरावट देखी गई है। एक्चुअली आपसे सवाल या तो ऐसा ही बन सकता है सीधा यही सिविल सर्विस के अंदर भी कौन से टाइप के जिले हैं, या सवाल इनमें से मिलान करने वाला आ सकता है, इनमें से उत्तर और मध्य जिले जिनमें अभी हाल ही में लड़कियों की संख्या में गिरावट देखी गई है, तो ये ऐसे लिंगानुपात वाला सवाल आ सकता है। वैसे 2011 की जनगणना के समय में हरियाणा का जन्म के समय लिंगानुपात 834 है, जो देश में सबसे कम रहा है, जिसके कारण राज्य में कन्या भ्रूण हत्या के खिलाफ कड़ी कार्रवाई भी की गई है। 2015 में इसके लिए एक बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान भी स्टार्ट किया गया। 2015 में जन्म के समय राज्य का लिंगानुपात 876 से बढ़ गया और लगभग 2016 में 900 से पार हो गया ये। और पहले तो मतलब 834 था, छिहत्तर हुआ, 2016 में 900 पार हो गया, 2017 में 914 हो गया ये। 18 में वही रहा, लेकिन 19 में सुधर के फिर 923 हो गया, 20 में 922 रहा, 21 में फिर 914 तक गिरावट देखी गई, 22 में 916 सुधार रहा, 2023 में भी उसी अंक पे लगभग लगभग बना रहा। और अभी रिसेंट अधिकारियों की अगर माना जाए तो पहले मतलब गर्भ के अंदर पहले ही अभी साल के अंदर देखने को मामले मिले हैं। जैसे मान लेते हैं कि गर्भ है, गर्भ के अंदर पहले से ही प्री डिटेक्शन कर लेते हैं कि लड़का है या लड़की है, इसके भी कुछ मामले देखने को आए हैं। पिछले पाँच सालों में राज्य में लिंग प्रशिक्षण करने वाले जो क्लिनिक है, जो ऐसे अब जो क्षेत्र है जहाँ पे अल्ट्रासाउंड से कुछ चेक करके पहले बता दिया जाता है कि लड़का हो रहा है कि लड़की हो रही है, यहाँ पे लगभग तेईस सौ सतासी छापे मारे गए हैं, जिनमें से आठ चार सौ सतासी छापे जो है ना दूसरे राज्यों में से थे। पूरे हरियाणा में लिंग निर्धारण, medical termination of pregnancy kit, इसके इस्तेमाल के तकरीबन तेरह सौ छिहत्तर है और प्रथम सूचना में जो है ना इनके लिए एफ आई आर भी दर्ज की गई है। इसके अलावा जो है ना हरियाणा के अंदर इनके लिए थोड़ी कार्रवाई के लिए भी बातें चलती रहती है, अक्सर इनके लिए प्रोटेस्ट भी होते रहते हैं कि ऐसे चीज़ों पे रोक लगानी चाहिए। रोक क्यों लगानी चाहिए? क्योंकि देखो पहले से ही गर्भ की जांच कर लेते हैं। ये एक देखो मेडिकल ने बहुत ज़्यादा ग्रो अप किया है अनडाउटली, लेकिन प्रॉब्लम ये है ये कम क्यों हुए हैं? अभी आपका ये आता है ना कि इस दिमाग में कि सर इन जिलों में कम क्यों हुए हैं, उसकी वजह कम होने की यही है कि मेडिकल इतना ग्रो हो गया कि पहले से पता लगा लिया जाता है भाई छः सात आठ नौ महीने में हाथ नाक कान मुंह बन जाते हैं, तो पहले से पता लगा लेते हैं कि लड़का है या लड़की है, और पता लग गया कि लड़की है तो कुछ रूढ़िवादी सोच के अनुसार लड़की को पहले ही मरवा दिया जाता है। मैं तो ये मानता हूँ कि कहते हैं ना कि लड़की लड़कों से कम है, देखो ऐसा है, मैं थोड़ा इसको सिंप्लीफाई करता हूँ, फिर तुम खुद ही जवाब देना कम है ज़्यादा है, मैं तो कौन होता हूँ जज करने वाला।
ये बात बताऊँ कहाँ से आई थी, मैंने जहाँ तक समझ पाया हूँ ये बात आई थी आपकी, पहले क्या होता था कि खेतों में काम करना होता था और बैल चलाने होते थे, हल जोतना होता था, बहुत सारा ऐसे मेहनत का काम था, लकड़ियाँ काटनी होती थी। तो फिजिकली ऐसा देखा जाए, बॉडी का स्ट्रक्चर ऐसा है, बायोलॉजी यही कहती है हमारी कि थोड़ा सा पुरुषों के शरीर जो है ना महिलाओं से मजबूत है, उसके चलते हुए पुरुषों को आगे बताने लग गए। कुछ हमारे पुराणों ने कुछ कर दिया, पुराणों के अंदर तो लड़की पुराणों को पढ़ ही नहीं सकती है, मनुस्मृति के अनुसार तो, या अथर्ववेद के अनुसार, अथर्ववेद तो कहता है कि लड़की का जन्म ही पाप है, कन्या जन्म की निंदा की गई है। आधारशिला बैच में मैंने पढ़ाया भी होगा ये वाला आपको पढ़ाते समय। तो कुछ तो वहाँ से कुरीतियाँ दिमाग में आ गई, कुछ ये ये चीज़ें भी लगा ली। हालांकि देखो ऐसा कुछ है नहीं कि बॉडी का ऑर्गन का कुछ है तो मजबूत पुरुष ज़्यादा हो गया एंड ऑल। तो अब ये चीज़ों के चलते हुए लड़कियों को हज़ारों सालों से दबाया जा रहा था। चलो ठीक है, ये मान भी लिया हमने कि ठीक है भाई तुम बायोलॉजिकली कह रहे हो या इनकी भी चलो मान लिया हमने। अब प्रेजेंट टाइम में क्या है कि खेत का काम तो कोई पुरुष भी करके राजी नहीं है, मुझे तो नहीं लगता कोई कर पाता होगा, मैं मेरे ऊपर लेके बात देखूं तो शायद नहीं हो पाएगा। तो अब कौन काम कर रही है वो काम, वो काम सब काम हो रहा है मशीन से हो रहा है, ए टू जेड सारा काम। मशीन मतलब ट्रैक्टर हो गया एक प्रकार से, तो ट्रैक्टर चल के जाएगा ना एक्चुअली, ट्रैक्टर तो महिला चला सकती है, कोई इशू नहीं है, बैठे बैठे जाना है। अब कटाई करनी है, रिपर चलाना है, सुपर सीडर मशीनें आ गई है, ठीक है ना, ऐसे खड़ी खड़ी कपास है उसके ऊपर चलाया, सीधी बिजाई भी होगी, एक ही बार में सारा काम हो गया कंप्लीट। मतलब बहुत सारा काम, बहुत सारा नहीं, लगभग सारा ही काम मशीनों से हो गया, हाथ तो चलाने की जरूरत ही नहीं पड़ रही है। हम्म, सही बात है। तो फिर ये काम तो महिला कर सकती है, बस ड्राइवर, बस चलाना, ट्रक चलाना, सब काम है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ठीक है फिर बराबर बराबर हो गए, नहीं बराबर नहीं है। अब मैं बता रहा हूँ कि यहाँ थोड़ा सा ऊपर का रेशियो है, क्यों कि घर संभालना भी तो बच गया ना, हमसे हमसे घर नहीं संभलेगा, पक्का नहीं संभलेगा, ठीक है ना। हम रो लेंगे, पिट लेंगे, बाहर का खाना खा लेंगे, रोटी बर्तन ये काम नहीं हो पाएगा। और कभी भरोसा नहीं हो तो मम्मी कभी घर से बाहर चली जाए या घर पे ना हो तो हमारे घर की जो हालत होती है ना, मैं कह रहा हूँ वहाँ पे चूहे ना आए इस प्रकार की हालत, या कुत्ते आके भी कहीं शर्मा जाएं, कहते ना ये ऐसी बदबूदार जगह पे हम थोड़ा ना रहेंगे। तो खैर ये रूढ़िवादी सोच है, उसके चलते हुए मुझे तो नहीं लगता कुछ ऐसा, बाकी आप जजमेंट करिएगा कैसा है। मैंने तो जो है वो सिंप्लीफाई कर दिया जैसी मेरी सोच है उस अनुसार। तो खैर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का अभियान तो था ही था, पर खैर इसका मतलब कतई ये नहीं है कि पुरुषों को दबा देना चाहिए। मेरा थोड़ा ये भी कहना यहाँ पे होता है कि इक्वल समझो, ऐसा भी नहीं है कि अकेला मतलब आप बेटी पे ध्यान दो, बेटी बेटा दोनों पे ध्यान दो। लड़के भी बहुत मेहनत करते हैं, स्टिल दिखती नहीं है वो बात अलग है, लेकिन जेनुइनली सुबह से शाम तक बहुत मेहनत करते हैं। तो रिस्पेक्ट किया करें आप लड़कों की भी, और लड़के हैं वो लड़कियों की, दोनों तरफ रिस्पेक्ट होगी तभी तो बात चलेगी ये। और स्टेट एसआरबी जो रेशियो है वो निकल के आया है हरियाणा के अंदर, जो टॉप फाइव में दिख रहे हैं वो पलवल टॉप पे दिख रहा है, बॉटम में दिख रहे हैं रोहतक है, महेंद्रगढ़ है, सोनीपत है, चरखी दादरी है और रेवाड़ी दिख रहे हैं आपके, ठीक है। तो कुछ सुधार हुआ है, कुछ रेशियो आपको दिखाई दिया। ओवरऑल नेशनल का क्या है, हरियाणा का तो चलो ठीक है आपका ये आ गया, नेशनल का कितना है 933 है, ठीक है ना, पूरे भारत का ऑन एन एवरेज निकल के आया है ये वाला आंकड़ा।
हाल ही में किसे हरियाणा विद्युत प्रसारण निगम में प्रबंध निदेशक की भूमिका सौंपी गई है? तो हरियाणा के अंदर हरियाणा इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन कॉरपोरेशन की भूमिका अभी हाल ही में सौंपी गई है किसे? अमित कुमार अग्रवाल को। अभी कुछ आईएएस अधिकारियों के तबादले किए गए हैं, जिनमें से एक 2003 के आईएएस अधिकारी अमित कुमार अग्रवाल को हरियाणा विद्युत प्रसारण निगम में प्रबंध निदेशक बनाया गया है। मैनेजिंग डायरेक्टर ये बन चुके हैं। 2005 बैच के अधिकारी है भूविज्ञान के राज्य निदेशक मनदीप सिंह बराड़ ने सूचना और जनसंपर्क के निदेशक के रूप में जो अपनी अतिरिक्त जिम्मेदारियां हैं वो संभाल ली है। इसके अलावा हरियाणा भवन में रेजिडेंट कमिश्नर डी सुरेश अब मानव संसाधन के प्रधान सचिव बन चुके हैं। 2004 बैच के आईएएस अधिकारी स्कूल शिक्षा महानिदेशक आशिमा बराड़ ने मुख्यमंत्री के अतिरिक्त प्रधान सचिव की भूमिका संभाली है। गुरुग्राम के अंदर भी मेट्रोपॉलिटन डेवलपमेंट एरिया के अंदर प्रबंध निदेशक बन चुके हैं, श्री पी सी मीना बने हैं, ठीक है। इसके अलावा नगर निगम में आयुक्त के रूप में स्थानांतरित हुए हैं श्री नरहरि बांगर गुरुग्राम के अंदर। इसके अलावा श्री सी जी रजनीकांतन जो है ना, इनको सामान्य उद्योग और वाणिज्य के निदेशक और एमएसएमई के महानिदेशक और नागरिक उड्डयन के सलाहकार के रूप में नियुक्त किया है। ये नियुक्तियां, ये अपॉइंटमेंट करंट अफेयर हैं सारे के सारे ये। इसके अलावा मानव संसाधन और सामान्य प्रशासन जो है ना, इसके अंदर भी जो है ना अपॉइंटमेंट दिया गया है आदित्य दहिया को, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के राज्य निदेशक के रूप में इनको अभी के लिए अपॉइंट किया गया है। तो आज के 8 जनवरी के करंट अफेयर इतने ही थे। कुछ अच्छा, एक बच्चे का कंसर्न था कि सर रोज क्वेश्चन आप थोड़े लाते हो, थोड़े से बढ़ा दो क्वेश्चन, 10 कर दो, 15 कर दो। मैं कहता हूँ अरे भाई ये 4-5 क्वेश्चन मुझे मिल जाए बहुत बड़ी बात है। बात वैल्यूबल क्वेश्चनों की है ना। Haryana Current Affair छोटा सा राज्य है, मिलते तो नहीं है ना क्वेश्चन। जब क्वेश्चन मिल जाए तो मुझे बनाने में कोई इशू नहीं है, मैं 10 भी बना दूँ, 15 भी बना दूँ, कोई इशू नहीं है मुझे। पर एक्चुअली क्वेश्चन मिलते भी नहीं है ना, तो वैल्यूबल न्यूज़ भी तो होनी चाहिए ना जिसको पढ़ाया जा सके या जो आपके एग्जाम में या कहीं आ सके। इस करके ये रहता है आपका। और अगर आपको लगता है कि ये क्वेश्चन बन, बन सकते हैं या मुझसे मिल सकते हैं, मुझे मिल जाएंगे, नो इशू यार, आप मुझे शेयर कर सकते हो मेरे व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, जहाँ पे भी आपको ठीक लगे, कोई बड़ी बात नहीं। आपको लगता है कि ये वैल्यूबल न्यूज़ है तो कंप्लीट वैल्यूबल न्यूज़ मुझे भेज दीजिएगा, पीपीटी बना के भेजो, चाहे सीधी भेजो, मैं बना लूँगा उसे, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। चलो थैंक यू सो मच, हंसते मुस्कुराते ज़रूर रहना। मिलता हूँ आपको 9 जनवरी 2024 के करंट अफेयर सेशन में।